Hello viewer, this is a small house plan, two B H K house plan. Plan में हम देखेंगे two bedroom, one kitchen, one hall and one toilet. So हम इसका पहले मार्किंग कर देते हैं, जो कि हमें थोड़ा समझने में आसानी होगा। ये है बेडरूम नंबर वन और ये बेडरूम नंबर टू। साथ में हम इसका टॉयलेट भी मार्किंग कर लेते हैं। ये है Commont Toilet और साथ में हम किचन भी मार्किंग कर लेंगे। ये है हमारा किचन और इसके साथ में इसका स्लैब भी मार्किंग कर लेता हूँ। ये किचन स्लैब है, जो इसका चौड़ाई है वो 22 इंच है। ये हमारा हॉल है और साथ में मैंने ये इसका bike parking करने के लिए हम स्पेस छोड़ा हूँ। अगर कोई चाहते हैं तो bike parking कर सकते हैं, नहीं तो इसमें सेटिंग एरिया भी बना सकते हैं। अगर इसका सेटिंग एरिया हम बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा और भी डाउन हम कर सकते हैं। ये मेनली स्टेयर के नीचे हम रखे हैं। ये जो बिल्डिंग हमें बनाया हूँ आज का, ये बना हुआ है पाँच सौ बीस स्क्वायर फीट जगह के अंदर। चलते हैं हम इसका डायमेंशन वगैरह क्या है ये जान लेते हैं। डायमेंशन जानने से पहले दोस्त, जो लोग हमारे चैनल में नया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से नेक्स्ट वीडियो आपको आसानी से मिल जाएगा। ये हमारा ईस्ट फेसिंग बिल्डिंग है। आ, बिल्डिंग से हम चढ़ने से पहले हमें थ्री स्टेप, हमारा यहाँ पे फोर स्टेप होना चाहिए। हम वहाँ का जो parking एरिया है वहाँ का फ्लोर थोड़ा सा नीचे रखा हूँ, सिक्स इंच नीचे रखा हूँ। ये देखिए हमारा जो प्लिंथ है, प्लिंथ हाइट है टू फीट है। और जो हमारा आज का बिल्डिंग का डायमेंशन है ये देखिए twenty six feet by twenty feet है। आज का जो हमारा हाउस बनाया हूँ ये फाइव ट्वेंटी स्क्वायर फीट जगह के अंदर है। इसके बाद हम देखेंगे जो इसका प्लिंथ है, इसमें हम थोड़ा सा मार्किंग कर लेते हैं, क्योंकि ये जो है हमारा बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें हमको वाटर प्रूफिंग करना पड़ता है या हमें नेट फर्निंग भी इसमें कर देते हैं, क्योंकि ये हमारा वाटर प्रूफ के लिए बहुत ज़रूरी है। बिल्डिंग के लिए डैम्पनेस को ये प्रोटेक्ट करता है। चलते हैं हमारा अगला डायमेंशन हम देख लेते हैं। ये देखिए प्लिंथ लेवल से हमारा जो लिंटेल हाइट है ये देखिए सिक्स फीट सिक्स इंचेस यहाँ पे दिया हुआ है, बट हमें यहाँ पे गेट का हाइट चाहिए सेवन फीट है। सो इसीलिए हम इसका फ्लोरिंग सिक्स इंचेस डाउन करके रखा हूँ। ये देखिए ये है सेवन फीट इसका हाइट मिल रहा है और जो हमें चौड़ाई मिल रहा है ये है थ्री फीट सिक्स इंचेस। इसको आप लोग थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं।
इसके बाद हम अगला जो है, जो बेडरूम में हमें वेंटिलेशन चाहिए, ये यहाँ पे हम विंडो प्रोवाइड कर रहा हूँ। दो विंडो चाहिए ये क्रॉस वेंटिलेशन के लिए। ये फ्रंट साइड में जो विंडो दिया हूँ उसका size four feet six inches height है और जो चौड़ाई है ये है फोर फीट। चलते हैं वो अगला cross ventilation, cross window ventilation के लिए जो विंडोज दिया हूँ ये है उसका साइज हम देख लेते हैं। ये भी सेम है, four feet six inches height है और चौड़ाई जो है ये फोर फीट है, ये फोर फीट सिक्स इंचेस है। साथ में जो हमें Commont Toilet दिया हूँ उसका भी हम करके रखा हूँ, ये है दो फीट बाई दो फीट का एक वेंटिलेटर दे के रखा हूँ। इसमें हम बड़ा भी कर सकते हैं बट हम प्राइवेसी के लिए इसको दो फीट बाई दो फीट करके रखा हूँ। ये जस्ट लिंटेल का नीचे हम करते हैं। और बेडरूम नंबर टू में देख लेता हूँ, ये इसका दो विंडो दे के रखा हूँ जिसका साइज़ देख लेते हैं। ये है हमें जो चौड़ाई मिल रहा है ये फोर फीट है और जो हाइट है फोर फीट सिक्स इंचेस। यहाँ पे जो हम लिंटेल लेवल मिल रहा है वो भी देख लेते हैं, सेवन फीट है। और साथ में इसका क्रॉस वेंटिलेशन के लिए दूसरा विंडो, इसका भी साइज सेम है, four feet six inches by four feet है। और लिंटेल भी रखा हूँ सेवन फीट में, four feet six inches by four feet. और इसके बाद आएंगे हम किचन में। किचन का विंडो हम रखे हैं थोड़ा सा छोटा और साथ में हम डाइनिंग में भी एक विंडो दे दिया हूँ जिसका साइज़ बता देता हूँ। ये तीन फीट बाई तीन फीट है, ये थोड़ा छोटा साइज़ को रखा हूँ। और डाइनिंग में जो है five feet by four feet six inches. ये था बाहर वाला डायमेंशन है विंडो। हम अब चलते हैं अंदर में, अंदर वाला डायमेंशन थोड़ा देख लेते हैं। पहले जो एंट्री होते हुए हमें मिल रहा है ये हमारा सेटिंग एरिया, या हम इसको पार्किंग, bike parking एरिया में कर सकते हैं। अगर सेटिंग एरिया करना है तो थोड़ा सा हम इसको और डाउन करना चाहिए, डाउन हो भी सकता है क्योंकि स्टेयर के नीचे हम अभी सिक्स इंचेस डाउन रखा हूँ। आप लोग चाहते हो तो और एक फीट नीचे कर सकते हैं। ये है इसका जो लंबाई है ये हमें मिलेगा सेवन फीट है और जो इसका चौड़ाई है ये सेवन फीट नाइन इंचेस। बाकी हम इसको यूजेबल जो स्पेस है ये ढाई फीट छोड़ के हम इसको यूज कर सकते हैं। यो एंट्री होते हुए हमें जो मिल रहा है ये देखिए एक स्टेप चढ़ के हमारा हॉल में, जिसका साइज Seven feet nine inches by nine feet है। इसमें हम फोर सीटर टेबल रख के रखा हूँ। At a time four person lunch या डिनर कर सकते हैं। ये है किचन, जिसका साइज़ देखिए four feet five feet four inches by seven feet nine inches. और बेडरूम नंबर जो टू है eleven feet by ten feet four inches. चलते हैं हमारा जो Commont Toilet एंड बाथ, इसमें दोनों ही एक साथ में है, bath and toilet seven feet one inches by four feet. और चलते हैं हमारा अगला bedroom, bedroom number one, eleven feet by ten feet. ये था हमारा आज का two B H K house plan. दोस्त कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक दीजिए और दूसरे को शेयर कर दीजिए। अगर आप लोगों का कुछ बनाना होगा तो प्लॉट साइज कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। Thanks for watching.